रीजनिंग का हम लोग 1999 से अभी तक का जो क्वेश्चन आया हुआ है सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो इसमें पहला चैप्टर हम लोग सादृश्यता या समसंबंध, एनालॉजी आर सिमिलरिटी, इसका क्वेश्चन हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर एक से लेके दस तक, और सारे क्वेश्चन आपका SSC में आए हुए हैं। पहले क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, यहाँ से शुरू करते हैं। घर रिलेट कर रहा है आपका कमरा से, तो विश्व किसके साथ रिलेट करेगा? सेम पैटर्न पे। देखिए हाउस रूम से रिलेट कर रहा है, तो वर्ड हमारा किससे रिलेट करेगा? चार ऑप्शन आपका दिया है, जमीन, सूर्य, हवा, राष्ट्र। तो क्या पैटर्न एनालॉजी यहाँ पे मिला है? घर कमरा से कैसे रिलेट कर रहा है? कमरे से मिलके आपका घर बनता है। तो क्या हम लोग कहेंगे कि जैसे कमरे से मिलके घर बन रहा है, यानी दूसरा वाला क्या है, दूसरे वाले से मिलके पहला वाला बन रहा है। कमरे से मिलकर घर बनता है आपका, कमरे से मिलकर घर बनता है। तो अब किससे मिलके विश्व बनेगा? जमीन से मिलके नहीं, जमीन से मिलके हम लोग बात नहीं करते हैं। सूर्य से मिलके नहीं, हवा से मिलके विश्व बना है नहीं, राष्ट्र से मिलके विश्व बना है। तो क्या रखेंगे हम लोग? विश्व के साथ रखेंगे यहाँ पे राष्ट्र। तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो हम लोग देखते हैं, स्पर्श महसूस करना से रिलेट कर रहा है, तो सिमिलर पैटर्न में अभिवादन के साथ क्या रखा जाए? तो स्पर्श और महसूस करना में क्या संबंध होता है? स्पर्श हम लोग क्या करते हैं, महसूस करते हैं। जब स्पर्श होता है तो क्या करते हैं हम लोग, महसूस किया जाता है। तो स्पर्श को अगर महसूस किया जाता है तो अभिवादन को क्या किया जाता है? मुस्कान किया जाता है नहीं, स्वीकार किया जाता है। जब कोई अभिवादन करता है तो हम लोग क्या करते हैं, स्वीकार करते हैं। तो इसके लिए ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो गया। अभिवादन सफलता, अभिवादन शिष्टाचार नहीं, स्पर्श महसूस किया जाता है, अभिवादन स्वीकार किया जाता है। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर तीन हम लोग देखते हैं, अच्छा बुरा से रिलेट कर रहा है तो छत किससे रिलेट करेगा? तो अच्छा और बुरा में क्या संबंध है? ये एक दूसरे के विलोम है। अच्छा और बुरा क्या है? विलोम है। तो छत का विलोम क्या होगा? देखिए दीवारें, खंभे, फर्श, खिड़की। तो छत का विलोम फर्श होता है आपका, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो गया। तो अच्छा जैसे बुरा के साथ रिलेट कर रहा है, यानी एक दूसरे का विलोम है, तो छत का विलोम फर्श हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं हम लोग, शेर मांद से रिलेट कर रहा है तो खरगोश किससे रिलेट करेगा? शेर और मांद में क्या संबंध है? शेर हमारा मांद में रहता है, ये इसका क्या है, होम है। तो अगर शेर मांद में रहता है तो खरगोश कहाँ रहता है? छेद में, गड्ढा, बिल, खाई। तो ये बिल में रहता है। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो गया।
क्वेश्चन नंबर फाइव हम लोग करते हैं। देखिए अनूठापन पुरानापन से रिलेट कर रहा है तो नयापन किसके साथ रिलेट करेगा, यानी नॉवेल्टी आपका ओल्डनेस के साथ रिलेट कर रहा है तो न्यूनेस किसके साथ रिलेट करेगा। चार ऑप्शन है, आदर्श, पुरातनता, खोज, संस्कृति। तो अनूठापन और पुरानापन में देखिए क्या संबंध है। अगर हमारा कोई चीज़ पुरानी चीज़ होती है तो वो थोड़ा अनूठी होती है, तो पुरानेपन में अनूठापन पाया जाता है। लोग क्या कह सकते हैं, जो पुरानी चीज़ें होती है थोड़ा सा अनूठी रहती हैं, तो पुरानेपन में तो हम लोग क्या कहेंगे, पुरानापन में अनूठापन होता है, यानी पुरानेपन में अनूठापन होता है। तो दूसरे वाले में पहला वाला बिलोंग करता है, तो किन चीज में नयापन होगा? आदर्श में नयापन होगा? नहीं। पुरातनता, पुरातन चीजें भी पुरानी हो गई। खोज, जो नई चीजें, खोज का मतलब कोई नई चीज खोजी जा रही है, तो नई चीज खोजी जाएगी तो उसमें नयापन तो आएगा ही, नई खोज होगी तो, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो गया। तो नयापन किसके साथ रिलेट हो गया हमारा? खोज के साथ, डिस्कवरी के साथ। यानी जैसे पुरानापन में अनूठापन रहता है तो खोज में नयापन रहता है। ऑप्शन सी करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर छः हम लोग देखते हैं, गुप्तचर मुखबिर से रिलेट कर रहा है तो संवाददाता किसके साथ रिलेट करेगा? गुप्तचर मतलब डिटेक्टिव हो, मुखबिर इन्फॉर्मर से रिलेट कर रहा है तो रिपोर्टर किससे रिलेट करेगा? तो जो डिटेक्टिव होता है, जो जांच पड़ताल करता है, इन्वेस्टिगेशन करता है, वो इन्फॉर्मर रहता है। तो ये क्या करता है, इन्फॉर्मर से जानकारी प्राप्त करता है। तो मुखबिर क्या करता है, डिटेक्टिव को जानकारी देता है, जानकारी देता है। यानी डिटेक्टिव हमारा इन्फॉर्मर की हेल्प से जानकारी प्राप्त करता है। तो अगर गुप्तचर आपका मुखबिर की सहायता से जानकारी प्राप्त करता है तो संवाददाता यानी जो रिपोर्टर होता है वो किसकी सहायता से जानकारी प्राप्त करता है? तो सूत्र है, संपादकीय, समाचार, निबंध। सूत्र हो गया, संपादकीय अलग चीज हो गया, समाचार तो जो न्यूज होता है उसको समाचार बोलते हैं, निबंध। अब आप जैसे समाचार सुनते हैं, रिपोर्टर बोलता है सूत्रों के हवाले से ये खबर मिली है, तो इसीलिए हमारा संवाददाता किससे मिलता है, उसको सूत्र से मिलता है। क्योंकि आप सुनते होंगे संवाददाता लोग बोलते हैं रिपोर्टर कि सूत्रों का कहना है या सूत्रों के हवाले से ये खबर आई है, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो गया। गुप्तचर मुखबिर से सूचना प्राप्त करता है तो संवाददाता सूत्रों से प्राप्त करता है। क्वेश्चन नंबर सेवन हम लोग देखते हैं, विशुद्ध प्रामाणिक के साथ रिलेट कर रहा है तो मृग तृष्णा किसके साथ रिलेट करेगा? विशुद्ध यानी जेन्यून है, जेन्यून एथेंटिक होता है, यानी जो विशुद्ध चीज होता है वो प्रामाणिक होता है। तो विशु हम लोग क्या कहेंगे, विशुद्ध, जो विशुद्ध चीज होती है विशुद्ध, वो प्रामाणिक होता है, विशुद्ध प्रामाणिक होता है, यानी जो चीज एकदम शुद्ध है इसका मतलब वो प्रामाणिक है। अब मृग तृष्णा क्या होता है? मृग तृष्णा मतलब भ्रम होता है, भ्रम। तो ऑप्शन ए हमारा कलेक्ट हो गया, सॉरी ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो गया।
क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, वनस्पति विज्ञान पौधे से रिलेट कर रहा है तो कीट विज्ञान किससे रिलेट करेगा? वनस्पति विज्ञान में यानी बॉटनी में हम लोग प्लांट्स के बारे में अध्ययन करते हैं, तो वनस्पति विज्ञान में पौधों का अध्ययन किया जाता है, पौधों का अध्ययन किया जाता है। तो कीट विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है? कीट विज्ञान में पक्षी, पौधे, कीड़े, सर्प। तो, तो कीट विज्ञान में कीड़ों का अध्ययन किया जाता है। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट, करेक्ट हो गया। वनस्पति विज्ञान पौधे से रिलेट हो रहा है तो कीट विज्ञान कीड़े से। क्वेश्चन नाइन हम लोग देखते हैं, पार्लियामेंट ग्रेट ब्रिटेन से रिलेट कर रहा है तो कांग्रेस किससे रिलेट करेगा? तो जो ग्रेट ब्रिटेन का जो पार्लियामेंट है उसको, जो संसद है उसको पार्लियामेंट कहा जाता है। ग्रेट, ग्रेट ब्रिटेन की संसद को पार्लियामेंट कहा जाता है। ग्रेट ब्रिटेन की संसद को पार्लियामेंट कहा जाता है। तो कांग्रेस कहाँ की संसद को कहा जाता है? कांग्रेस हमारा जो है यूएसए यानी संयुक्त राज्य अमेरिका की संसद को कांग्रेस कहा जाता है। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर टेन है, मनोविज्ञान मन से रिलेट कर रहा है तो पक्षी विज्ञान किससे रिलेट करेगा? तो मनोविज्ञान जो साइकोलॉजी के अंतर्गत हम लोग मन का अध्ययन करते हैं, तो साइकोलॉजी में क्या किया जाता है? मन का अध्ययन किया जाता है। तो पक्षी विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाएगा? पक्षी विज्ञान में जो है आपका चिड़ियों के बारे में अध्ययन किया जाएगा। तो इसका ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो गया।